आपका हमारा फिर से यूट्यूब चैनल पर। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के क्वेश्चनों की। आज की हमारी छठवीं क्लास है computer class. इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन डाले गए हैं, तो एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों। आपका पहला क्वेश्चन है, प्रथम वेबसाइट का निर्माण किसने किया जिन्हें वर्ल्ड वाइड वेब का संस्थापक भी कहा जाता है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर है Tim Berners Lee. Tim Berners Lee को वर्ल्ड वाइड वेब का संस्थापक भी कहा जाता है। आपका अगला दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, माउस का आविष्कार किसने किया? इसका आंसर है डॉक्टर डगलस एंजलबर्ट ने। इन्होंने कब किया था? सन उन्नीस सौ चौंसठ में। किसने किया था माउस का आविष्कार? डॉक्टर डगलस एंजलबर्ट ने। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला तीसरा क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना किसने की? इसका आंसर है बिल गेट्स तथा पॉल एलन ने मिलकर 1975 में बिल गेट्स की प्रसिद्ध पुस्तक द रोड अहेड उन्नीस सौ पंचानवे में लिखी गई। वर्तमान में Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा सामाजिक कार्यों में लगे हैं। तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की जो स्थापना की थी वो बिल गेट्स तथा पॉल एलन ने दोनों ने मिलकर 1975 में की थी। और दोस्तों एक बिल गेट्स की एक प्रसिद्ध पुस्तक है द रोड अहेड, तो एक उन्नीस सौ पंचानवे में लिखी गई है, जो वर्तमान में Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा सामाजिक कार्यों में लगे हुए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, फ्री ई हॉट ईमेल सेवा को किसने जन्म दिया? जी हाँ, फ्री ईमेल सेवा हॉटमेल, जिसे हॉटमेल कहा जाता है, को किसने जन्म दिया? इसका सही आंसर है भारत के सबीर भाटिया। कहाँ के हैं? ये भारत के हैं, याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के सबीर भाटिया जी ने। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला पांचवा क्वेश्चन है, वैन उदाहरण है, डब्ल्यू ए एन, वैन किसका एक उदाहरण है? दोस्तों जो बैंकों में एक ए टी एम लगे होते हैं, ये वैन का एक उदाहरण होता है। आपका अगला छठवां क्वेश्चन है, ऑप्टिकल माउस में माउस पैड की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्यों? ऑप्टिकल माउस में माउस पैड की ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ती है क्योंकि उसमें एक घूमने वाला भाग नहीं होता है। माउस पैड जो होता है उसमें पैड की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि उसमें नीचे जो जैसे नॉर्मल जो माउस होते हैं उनको आप घुमाते हैं, उसको कर्सर करना पड़ता है, जबकि उसमें ऐसा नहीं होता है क्योंकि उसमें नीचे घूमने वाला भाग नहीं होता है। आपका अगला सातवां क्वेश्चन है, किसी सॉफ्टवेयर या तकनीक उपयोगिता को परखने के लिए निर्माण के दौरान उसे बाजार में जारी करने को क्या कहा जाता है? किसी सॉफ्टवेयर, जैसे कोई सॉफ्टवेयर बना है या कोई तकनीकी करके उसको बनाया गया, तो उसको परखने के लिए कि यह कहाँ तक सही है, उसको निर्माण के दौरान बाजार में जारी करने को क्या कहा जाता है? बेटा रिलीज। याद रखना दोस्तों, यह है बेटा रिलीज कहा जाता है इसको। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला आठवां क्वेश्चन है आपका, पॉपअप क्या है? पॉपअप क्या है? आंसर है वेब ब्राउजिंग के दौरान स्वयं खुलने वाला विज्ञापन का विंडो। तो जी हाँ, जैसे कि आप कभी इंटरनेट क्रोम पर कुछ भी ओपन करते हैं तो देखते हैं आप किसी अन्य साइट पर जाते हैं, उसके अलावा दूसरा ऐड की एक अलग से जो विंडो खुल के आ जाती है, फिर आप उसको हटाते हैं, तो अपने आप एक खुलने वाला एक विज्ञापन का विंडो है, उसी को पॉपअप कहा जाता है। आपका अगला नौवां क्वेश्चन है, कीबोर्ड की संरचना का श्रेय किसे जाता है? ये मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, उसमें विस्तार से सभी का दिखाया गया है कि कीबोर्ड की संरचना किसने किया, कंप्यूटर का, लैपटॉप का। तो <coughs> इसका सही आंसर है क्रिस्टोफर लोथम सोल्स। किसने किया है कीबोर्ड की संरचना? क्रिस्टोफर लोथम सेल्स को। आपका अगला दसवां क्वेश्चन है, डिजिटल कॉम्पैक्ट डिस्क का आविष्कार किसने किया? तो जी हाँ, डिजिटल कॉम्पैक्ट डिस्क डीसीडी का आविष्कार किसने किया? जेम्स रसेल ने किया है। किसने? जेम्स रसेल ने। आपका अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, इंटेल कंपनी की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? इंटेल कंपनी की स्थापना का श्रेय जाता है बॉब नोई तथा गार्डन मूरे को। ये याद रखना, इंटेल कंपनी बॉब नोई तथा गार्डन मूरे। आपका अगला बारहवां क्वेश्चन है, मोटोरोला मोबाइल का आविष्कार किसने किया? इसका आंसर है डॉक्टर मार्टिन कूपर ने। याद रखना, मोटोरोला मोबाइल का आविष्कार किसने किया था? डॉक्टर मार्टिन कूपर ने। आपका अगला तेरहवां क्वेश्चन है, कंप्यूटर तथा कैलकुलेटर में क्या अंतर है? कंप्यूटर तथा कैलकुलेटर में क्या अंतर है? अब देखते हैं, कैलकुलेटर तथा कंप्यूटर में अंतर यह है कि कंप्यूटर को एक साथ कई निर्देश या निर्देशों का समूह दिया जा सकता है तथा यह एक साथ कई कार्य कर सकता है। इसके विपरीत कैलकुलेटर को एक साथ एक ही निर्देश दिया जा सकता है। इसका सही आंसर यही है कि कैलकुलेटर को एक बार में एक ही निर्देश दिया जाता है, जबकि कंप्यूटर को एक बार में कई निर्देश दिए जा सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला चौदह क्वेश्चन है, मॉनिटर का आविष्कार कैसे मापा जाता है? आपका आंसर है मॉनिटर के विकिरण की लंबाई में। मॉनिटर का आकार कैसे मापा जाता है? मॉनिटर के विकिरण की लंबाई में। आपका अगला फिफ्टी नंबर का क्वेश्चन है, फ्लॉपी डिस्क का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया? फ्लॉपी डिस्क का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया? इसका आंसर है आईबीएम के वैज्ञानिक एलान, कहाँ के हैं ये? आईबीएम के वैज्ञानिक एलान सुगार्ट ने किया है। जी हाँ, एलान सुगार्ट ने। आपका अगला सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क और कंप्यूटर में सबसे बड़ा अंतर क्या है? अभी आपने देखा कंप्यूटर और कैलकुलेटर में अंतर। अब एक क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क और कंप्यूटर में सबसे बड़ा अंतर क्या है? यह है कंप्यूटर की स्वयं की सोचने की क्षमता नहीं होती है, जबकि आप अपने मस्तिष्क से स्वयं से सोच सकते हैं। कंप्यूटर को जो निर्देश दिया जाएगा उसी के अनुरूप यह काम करेगा, जबकि आप अपने अनुरूप से कुछ भी सोच सकते हैं। यही इसका सबसे बड़ा अंतर होता है मानव मस्तिष्क और कंप्यूटर के बीच। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन है, इंटरनेट का जन्मदाता किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षाओं में आया है। इंटरनेट का जन्मदाता किसे कहा गया है? तो यह है इसका आंसर अमेरिका के विंटन कर्फ। कौन है दोस्तों? अमेरिका के विंटन कर्फ। इन्हें इंटरनेट संचालन किसी संस्था, सरकार व प्रशासन के नियंत्रण से मुक्त है। ये भी याद रखना है कि जो इंटरनेट है इसका संचालन किसी संस्था या सरकार और प्रशासन के नियंत्रण से मुक्त है, किसी के अधीन नहीं है, ये मुक्त है। और इसके जन्मदाता कौन है? अमेरिका के विंटन कार्फ हैं। ये इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखना। आपका अगला एट्टी नंबर का क्वेश्चन है, जी पी आर एस क्या है? जी पी आर एस क्या है? याद रखना है, जी पी आर एस वायरलेस द्वारा मोबाइल फ़ोन से इंटरनेट सुविधा के उपयोग की तकनीक है। आजकल ये सभी गाड़ियों, फोर व्हीलरों में यूज किया जाता है। जी पी आर एस हर मोबाइल में आता है, जो मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है। आप सभी लोग इसको जानते हैं कि जी पी आर एस सिस्टम क्या है। तो जी पी एस वायरलेस द्वारा मोबाइल फ़ोन से इंटरनेट सुविधा के उपयोग की तकनीक है। अगला क्वेश्चन है आपका नाइनटीन, हाइपर टेक्स्ट क्या है? यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसके तहत एक टेक्स्ट, रेखाचित्र व प्रोग्राम आदि का आपस में लिंक किया जा सकता है। विकास टेड नेल्सन ने उन्नीस सौ आठ में किया था। इसको हाइपर टेक्स्ट का किसने किया था? विकास टेड नेल्सन ने सन 1960 में किया था, 1960 में किया था। यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसके तहत एक टेक्स्ट, रेखाचित्र व प्रोग्राम आदि को आपस में लिंक किया जा सकता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी, एक्स्ट्रा नेट क्या है? एक्स्ट्रा नेट क्या है? यह एक व्यक्तिगत नेटवर्क है जो व्यवसाय के लिए इंटरनेट तकनीक और सार्वजनिक संचार व्यवस्था का प्रयोग करता है। यह यही इसका आंसर है, सार्वजनिक संचार व्यवस्था का प्रयोग करता है। एक्स्ट्रानेट एक व्यक्तिगत नेटवर्क है जो व्यवसाय के लिए इंटरनेट तकनीक और सार्वजनिक संचार व्यवस्था का प्रयोग करता है। आपका अगला ट्वेंटी वन का क्वेश्चन है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग का विकास किस कंपनी द्वारा किया गया? यह डेस्कटॉप पब्लिशिंग का विकास किस कंपनी द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर मैकिंटॉश एक कंपनी है, इसके द्वारा इसका आविष्कार किया गया। आपका अगला ट्वेंटी टू नंबर का क्वेश्चन है, इंटरनेट पर मुफ्त में उपलब्ध विश्व के सबसे बड़े इंसाइक्लोपीडिया विकिपीडिया की स्थापना किसने की?
जी हाँ दोस्तों, अगर आप गूगल पर कुछ चीज़ सर्च करने के लिए जाते हैं तो और विकीपीडिया खुल के आ जाते हैं, कहते हैं विकीपीडिया पर सर्च कर लीजिए। तो यह मुफ्त में उपलब्ध विश्व के सबसे बड़े इंसाइक्लोपीडिया विकीपीडिया की स्थापना किसने की थी? जिमी वेल्स ने की थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिमी वेल्स ने इसकी स्थापना की थी विकीपीडिया और इंसाइक्लोपीडिया की। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला 23 नंबर का क्वेश्चन है, बेंगलुरु स्थित इंफोसिस टेक्नोलॉजी का प्रारंभ किसने किया? यह किसने किया है? इंफोसिस टेक्नोलॉजी का प्रारंभ एन नारायण मूर्ति जी ने, एन नारायण मूर्ति ने। याद रखना है इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंफोसिस टेक्नोलॉजी जो बेंगलुरु में स्थित है। आपका अगला 24 नंबर का क्वेश्चन है, वर्तमान में विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर आईबीएम का रोड रनर क्या है? सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का रोड रनर पूछा है तो इसका वो होता है एक हज़ार ट्रिलियन गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। कितना कर सकता है? एक हज़ार ट्रिलियन गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और इसमें कंप्यूटर से संबंधित सभी क्वेश्चन मिलेंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेंगे। ये काफ़ी समय तक क्लास चलेगी, डेली रूटीन में आप क्लास चलेंगी दोस्तों। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला 25 नंबर का क्वेश्चन है, कंप्यूटर के प्रथम वीडियो गेम का निर्माण किसने किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रथम वीडियो गेम का निर्माण किसने किया? किया था विलियम हिगिनबॉथम ने। विलियम हिगिनबॉथम ने, याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विलियम हिगिनबॉथम ने कंप्यूटर के प्रथम वीडियो गेम का निर्माण किया था, प्रथम वीडियो गेम का निर्माण किया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला 26 नंबर का क्वेश्चन है, माया। माया क्या है? देखते हैं, यह एक डीएनए कंप्यूटर है जिसमें सिलिकॉन की चिप की जगह डीएनए धागे का प्रयोग किया जाता है। आप देखते हैं कंप्यूटर, लैपटॉप में सभी में क्या एक सिलिकॉन की जो चिप होती है वही यूज की जाती है, सिलिकॉन की चिप, चिप का यूज किया जाता है। जबकि माया एक ऐसा कंप्यूटर है जिसमें डीएनए धागे का प्रयोग किया गया है। माया एक शक्तिशाली त्रिआयामी सॉफ्टवेयर है जिसका प्रयोग चलचित्र, वीडियो गेम विशेष प्रभाव डालने के लिए किया जाता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका 27, आधुनिक कंप्यूटर विज्ञान का जनक किसे कहा जाता, माना जाता है? एलन ट्यूरिंग को, ये याद रखना है आप। आधुनिक कंप्यूटर विज्ञान का जनक किसे माना गया है? एलन ट्यूरिंग को। आपका अगला क्वेश्चन है 28 नंबर का, पेंटियम प्रोसेसर का पिता किसे कहा जाता है? Pentium father of Pentium processor, यह है विनोद धाम। आपका अगला क्वेश्चन है 29 नंबर का, इंटरनेट सर्च इंजन गूगल का प्रारंभ किसने किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
गूगल का प्रारंभ किसने किया सर्च इंजन का? यह आंसर है दोस्तों लैरी पेज व सर्गी ब्रिन, इन दोनों ने मिलकर इंटरनेट सर्च इंजन गूगल का प्रारंभ किया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, लैरी पेज व सर्गी ब्रिन ने। आपका अगला थर्टी नंबर का क्वेश्चन है, डिजिटल कॉम्पैक्ट डिस्क का आविष्कार किसने किया? तो यह है दोस्तों इसका आंसर जेम्स रसेल ने। डिजिटल कॉम्पैक्ट डिस्क का आविष्कार किसने किया था? जेम्स रसेल ने किया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट करते जाइएगा आप लोग। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन है, डायनामिक रैम का विकास किसने किया? यह रॉबर्ट डेनार्ड ने किया था। डी रैम जिसे कहते हैं, डायनामिक रैम कहलाता है, इसका रॉबर्ट डेनार्ड ने किया था। आपका अगला थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, search engine Yahoo dot com की स्थापना किसने की? बहुत ही important question, search engine Yahoo dot com की स्थापना किसने की? यह जेरी यंग और डेविड फ्लो ने मिलकर की थी। अभी आपने देखा था सर्च इंजन गूगल की स्थापना किसने की थी? <coughs> वो था लैरी पेज और सर्गी ब्रिन ने की थी। यह है search engine Yahoo dot com की स्थापना किसने की? ये जेरी यंग और डेविड फ्लो ने की है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन है? भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन है? यह दोस्त टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। यह सबसे बड़ी भारत की सॉफ्टवेयर कंपनी है जो सॉफ्टवेयर बनाती है। आपका अगला थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है, पहला graphic user interface G U I application software Macintosh को किसने जारी किया था? ये किया था एप्पल कंपनी के द्वारा ये जारी किया गया था। पहला ग्राफिक यूजर इंटरफेस किसके द्वारा? एप्पल कंपनी ने जारी किया था। आपका अगला थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, ईमेल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? ईमेल, ईमेल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? रे टॉमलिंसन को ईमेल का जन्मदाता कहा जाता है। इन्होंने इस सेवा 1971 में प्रारंभ की थी। कब की गई थी यह सेवा प्रारंभ? 1971 में की गई थी। ये जन्मदाता रे टॉमलिंसन है। आपका अगला 36 नंबर का क्वेश्चन है, आधुनिक कंप्यूटर के निर्माण में किस गणितज्ञ का अहम योगदान रहा जिसके लिए उन्हें कंप्यूटर का जन्मदाता कहा जाता है? आधुनिक कंप्यूटर के निर्माण में किसका अहम योगदान रहा? चार्ल्स बेबेज का। ये क्या थे दोस्तों? एक गणितज्ञ थे, बहुत बड़े गणितज्ञ रहे हैं चार्ल्स बेबेज। आपका अगला क्वेश्चन है, टैबलेट कंप्यूटर का जन्मदाता किसे कहा जाता है? टैबलेट कंप्यूटर का जन्मदाता किसे कहा जाता है? एप्पल कंपनी के संस्थापक स्टीव जॉब्स को। स्टीव जॉब्स को टैबलेट कंप्यूटर का जन्मदाता कहा जाता है। आपका अगला थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है, लैपटॉप कंप्यूटर का जन्मदाता किसे कहा गया है? लैपटॉप कंप्यूटर का जन्मदाता एडम ओसबर्न को। किसको कहा गया है? एडम ओसबर्न को लैपटॉप कंप्यूटर का जन्मदाता कहा गया।
आपका अगला थर्टी नाइन का क्वेश्चन है, ईथरनेट का जन्मदाता किसे कहा जाता है? ईथरनेट, ईथरनेट का जन्मदाता बॉब मेटकॉफ को। किसको कहा गया है? बॉब मेटकॉफ को कहा गया है। ये थे दोस्तों आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली वीडियो में।